कि हम आपको बताने वाद है फोर डी सीरीस इसी को सेकेंट ट्रांजिशन सीरीज भी बोला जाता है इसको कैसे आप याद रखेंगे इसके लिए प्रिक बताने वाले है सेकेंड ट्राजीशन सिरीज इसको 4D सिरीज क्यों बोलते हैं क्योंकि इसमें लास्ट लेक्ट्राउन 4D सबशल में एंडर रहता है इसलिए 4D सिरीज ये स्टार्ट होती है 39 येक्ट्रियम से लेकर एक्टॉमिक नंबर 48 कैड्मियम था फर्स्ट एलिमेंट है येक्ट्रियम सेकेंड है जिर्कोनियम थर्ड है नायोबियम फोर्थ है मुलिब देनम फिफ्ट है टेक्निशियम सिक्स है रुदैनियम सेवन्थ है रोडियम एट है पैलेडियम थे नेक्स्ट है सिल्वार लास्ट एलिमेंट है तैंथ एलिमेंट कैड इलेक्ट्रों को अकुमोडेट कर सकता है तो टोटल डी सब्शल में कितने इलेक्ट्रों अकुमोडेट हो सकता है 10 इसलिए हर सिरीज में 10 elements है इसको याद कैसे रखेंगे तो एक सेंटेंस आप याद कीजिए पहले यारी जरा मिभाना मौर्निंग तक रुकावट राह में पड़े अगर चड़े सेंटेंस वोड़ा एट पटा है लेकिन एक दोबार आप बोलेंगे याद उसाए यारी जरा निभाना मौर्निंग तक रुकावट राह में पड़े अगर चड़े रिपीट कीजिए फरसे यारी जरा निभाना मौर्निंग तक रुकावट राह में पड़े अगर चड़े जैसी आपने बुला यारी वाय से आपको याद आजाएगा हिक्ट्रियम जरा जडा जिर्कोनियम निभाना NBNC याद आजाएगा NBN नयोबियम मौर्निंग तक MO Molybdenum तक T से T C Technicium रुकावट रू रुदेनियम राह रह रोडियम पड़े PD से पहलेडियम अगर AG से सिल्वर चड़े CD से चैनियम इजी आद आजाएगा समझ गया है सबीकों So love you all, take care कैना म principles प कैना मौर्त